नमस्कार, ग्राम पंचायत में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत का चुनाव कब होगा, यानी ग्राम प्रधान का चुनाव कब होगा, इसी के साथ बीडीसी का चुनाव कब होगा और जिला पंचायत सदस्य का चुनाव कब होगा। क्योंकि अब सारे चुनाव का तांता जो लगा था अब वो तो समाप्त हो गया। विधानसभा का चुनाव समाप्त हुआ, लोकसभा का चुनाव समाप्त हुआ, इसके बाद ग्राम सभा का चुनाव अब होना है। सारे चुनाव से चुनाव आयोग निपट चुका है। अब उसके सामने सबसे छोटे स्तर का चुनाव ग्राम सभा का चुनाव है। अब ग्राम सभा का चुनाव स्तर तो बहुत छोटा है, प्रत्याशियों की संख्या तो छोटे लेवल पर ही रहेंगी, लेकिन वास्तव में ग्राम सभा का चुनाव अपने आप में सबसे ज़्यादा कठिन होता है, सबसे ज़्यादा इसमें पेचीदा होता है और सबसे ज़्यादा इसमें मेहनत करने की ज़रूरत होती है। तो खैर, इन बातों पर एक अलग वीडियो आएगी फ्यूचर में, लेकिन आज हम लोग जानेंगे कि यूपी में अगर कोई व्यक्ति प्रधानी का चुनाव लड़ना चाहता है, बीडीसी का चुनाव लड़ना चाहता है, जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ना चाहता है, पूरे उत्तर प्रदेश में लगभग अट्ठावन हजार प्रधान चुने जाते हैं हर साल। अब अट्ठावन हजार प्रधानों के लिए चुनाव कराना कब तक पॉसिबल होगा, आज के वीडियो में उसी बात पर हम चर्चा करेंगे। और आपसे comment के रूप में मैं फीडबैक भी चाहूँगा कि आप इस संबंध में क्या सोचते हैं, आपके हिसाब से मेरे द्वारा बताई गई बातों में कितना तर्क सही है और कितना तर्क सही नहीं है। आप पूरी वीडियो अगर देखिए तो comment ज़रूर कीजिएगा। जो लोग आधी वीडियो देखेंगे या उससे कम देखेंगे वे बिल्कुल comment ना करें, क्योंकि हो सकता है कि आपके comment का जवाब मैंने लास्ट मिनट में दिया हो। हो सकता है आपने जो बातें मेरे से बोला उस बातों का समाधान, उन समस्या का समाधान मैंने वीडियो के अंतिम में बताया ही हो। इस वजह से अगर आप comment करने की इच्छा रखते हैं तो वीडियो के अंतिम समय तक ज़रूर बने रहिएगा, कंप्लीट वीडियो देखिएगा। और जो लोग चैनल पर पहली बार हैं सब्सक्राइब कर लें, घंटी वाली बटन दबा दें, ताकि अब सच में ग्राम प्रधान के चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं। जो नए प्रत्याशी मैदान में आ रहे हैं उनके आने की सुगबुगाहट ग्राम स्तर पर दिखाई दे रही है। लोग अपने लिए बैनर, पोस्टर, होर्डिंग और इलेक्शन प्लान और कैंपेन करने का प्लान सोचना शुरू कर दिए हैं। सोचने के साथ साथ धीरे धीरे अब उसको एग्जीक्यूट भी करना शुरू कर देंगे, क्योंकि ज़्यादा वक्त बचा नहीं है। सभी चुनाव संपन्न हो गए हैं, सिर्फ ग्राम पंचायत का चुनाव बचा हुआ है। तो ग्राम पंचायत के चुनाव में सबसे तगड़ा टक्कर देने वाला चुनाव प्रधान का होता है और उत्तर प्रदेश में तो अलग ही तरह का होता है। चुनाव में कई तरह के हथकंडे अपनाए जाते हैं। आगे की वीडियो में हथकंडों के बारे में बात करेंगे, आज सिर्फ डेट के बारे में बात होगी। तो क्या आप लोग तैयार हैं मेरे साथ चुनाव का अपडेट पाने के लिए अगर तैयार हैं तो एक बार फिर से मैं रिपीट करता हूँ, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियो लगातार आपको मिलती रहे और आप ग्राम पंचायत के चुनाव से अपडेट पाते रहें। तो चलिए सबसे पहला टॉपिक हमारा कि इस बार ग्राम पंचायत का चुनाव कब होगा। इस बार ग्राम पंचायत का चुनाव कब होगा, यानी प्रधानी का चुनाव कब होगा। प्रधानी का चुनाव कब होगा, सबसे पहला सवाल हमारा ये है। तो इसके लिए थोड़ा सा हम पीछे जाएंगे। पीछे जाने पर आपको पता चलेगा, अगर आप प्रत्याशी रहे होंगे या प्रत्याशी के घर से रहे होंगे या प्रत्याशी के कट्टर समर्थक रहे होंगे तो आपको ज़रूर पता होगा कि पिछली बार जो चुनाव हुआ था वह पाँच से छः महीने विलंब करके हुआ था। असली जो तारीख थी उस तारीखों में परिवर्तन हुआ, मामला हाई कोर्ट में गया, हाई कोर्ट से फिर वापस डिसीजन आने में मिला जुला के चार से छः महीने का वक्त लगा। तो पिछला जो चुनाव यानी वर्तमान जो प्रधान जी लोग प्रधानी चला रहे हैं, इनका चुनाव मान के चलिए कि पाँच महीने विलंब से हुआ है। अब उस विलंब हुए समय के अनुसार अगर आप कैलकुलेट करेंगे कि पाँच साल पूरा होते होते चुनाव होना है, तो अगर छः महीना लेट से चुनाव होने के बाद से आप गिनती शुरू करते हैं, अप्रैल मई में जो चुनाव हुआ था, तो अप्रैल मई के चुनाव को अगर आप काउंटिंग के लिए, गिनती के लिए, कैलकुलेशन के लिए बेस मानते हैं, तो ये मान के चलिए कि 2026 का अप्रैल मई चुनाव होने के लिए उपयुक्त समय है। मैंने जो बातें बताई है सब आप जानते हैं, लेकिन आपका तर्क मुझे चाहिए, मेरा तर्क आप तक जा रहा है, आप इस पर क्या विचार रखते हैं comment में बताएंगे। लेकिन इस चीज़ को अगर ऐसे देखा जाए कि किसी कारणवश अगर चुनाव पाँच महीना विलंब से होता है, तो क्या इस विलंब हुए समयावधि को अगले चुनाव के लिए बेस टाइम मान लिया जाए? अगले चुनाव के लिए कैलकुलेट करने का जो बेस टाइम है उसको मान लिया जाए। बीच में छः महीने चुनाव देरी से हुए, छः महीने कोई प्रधान नहीं रहा, प्रधान का बस्ता जमा था, प्रधानी कार्यकाल नहीं था, बिना प्रधानों के पूरा उत्तर प्रदेश पाँच छः महीने चलाया गया, पूरा, पूरा उत्तर प्रदेश के सभी ग्राम पंचायत बिना प्रधान के, समझिए बिना मुखिया के, बिना गार्जियन के छः महीने तक सभी गांव चलाए गए। तो क्या उस छः महीने के विलंब को आधार मान करके फिर से पाँच साल नए सिरे से देखा जाएगा, या आने वाले चुनाव में जो छः महीना का लेट हुआ है, यानी समझिए आधे साल का, तो उस आधे साल के समय को क्या घटा करके कैलकुलेशन किया जाएगा। जैसे मान लीजिए पाँच साल में चुनाव होना है, कितने साल में? पाँच साल में। आधा साल यानी छः महीना, इसमें से अगर आप घटाते हैं कि नहीं भाई जो लेट हुआ था उसको नहीं माना जाएगा, हम तो पिछले चुनाव का जो सही टाइम था वहाँ से कैलकुलेशन करेंगे। अगर तो छः महीना आप घटाएंगे तो साढ़े चार साल, साढ़े चार साल यानी चार सही एक बटे दो साल, इतने साल में आपका चुनाव होना चाहिए। ठीक है, अब साढ़े चार प्रधानी का चुनाव प्रधान बनने के बाद साढ़े चार साल में अगर होना चाहिए, तो इसके लिए आप 2025 का ही समय आप कैलकुलेट करने पर पाएंगे कि 2025 का नवंबर या दिसंबर, 2025 का नवंबर या दिसंबर ग्राम प्रधान का चुनाव कराने के लिए सही टाइम कैलकुलेशन में आएगा। तो मुझे ये नहीं समझ में आता कि इस बार चुनाव आयोग इस तरह से कैलकुलेशन करके चुनाव कराएगा या फिर छः महीने के लेट वाले समय को छोड़ दिया जाए, उसके बाद जब प्रधान जी लोग चुन लिए गए तो जिस दिन शपथ ग्रहण हुआ उस दिन से अगर पाँच साल काउंट किया जाएगा तो 2026 का 2026 का मई महीना चुनाव कराने के लिए उपयुक्त माना जाएगा। तो असमंजस मेरे पास भी है, भ्रम की स्थिति मैं भी झेल रहा हूँ और आप भी इस बारे में सोचते होंगे कि सच में मई 2026 में चुनाव होगा या नवंबर दिसंबर 2025 में चुनाव होगा। तो इस बात पर चुनाव आयोग का अगर कोई भी Notification आता है या कहीं से किसी तरह का किसी प्रकार का सूचना आता है तो मैं सबसे पहले कोशिश करूंगा कि आपको अपने चैनल के माध्यम से बताऊं। और इसी नाते मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया कि चैनल सब्सक्राइब करके रहिए, चुनाव की हर एक अपडेट आपको बताएंगे। साथ में आपको ये भी जानने को मिलेगा, जो लोग नए प्रत्याशी होंगे, पहली बार चुनाव लड़ेंगे, उनके लिए तमाम समस्याएं आएंगी कि चुनाव का प्रचार कैसे करना है। दूसरी चीज़ कि दूसरे प्रत्याशी के मतदाताओं को अपना मतदाता कैसे बनाना है, यानी मत मतदाता मतदाता आप कैसे बढ़ाएंगे अपने लिए, इसके बारे में भी आपको इस चैनल पर वीडियोस मिलती रहेंगी। और जिन्होंने कभी भी आपको वोट देने के बारे में नहीं सोचा, जिन्होंने कभी आपके परिवार को, आपके ख़ानदान को, आपके मोहल्ले टोले को कभी पसंद नहीं किया, आप कैसे अपने लिए उस मोहल्ले में भी अपने लिए वोट बना पाएंगे, उस घर में भी दो चार वोट की व्यवस्था कर पाएंगे। आप अलग अलग टोले, टोला मोहल्ला होता है गांव में ना, अलग टोले से कैसे आपको मतदाता मिलेंगे, इसके बारे में भी मैं आपको समय समय पर जानकारी दूंगा। ऐसी भी चीज़ें आपको बताई जाएंगी आने वाले समय में। आपके हर दिन, हर रोज़ कम से कम पाँच मतदाता आपसे नया नया जुड़ेंगे आपके ग्राम सभा के। हर रोज़ बढ़ेंगे पाँच वोटर, हर रोज बढ़ेंगे पाँच वोटर। कौन सा तरीका आप अपनाएंगे, कौन से तरीके से कैंपेन करेंगे, कैसे आप गांव में रहेंगे, कैसे आपका बर्ताव होना चाहिए, कैसे व्यक्तित्व होना चाहिए, किस तरह से आप काम करेंगे, किस मिशन को लेकर चलेंगे कि आपके मतदाताओं की संख्या घटेगी नहीं कभी, लगातार बढ़ती जाएगी। आज अगर आपके पास आज पचास वोट हैं तो पचास वोट हर रोज़ किसी दिन बावन, किसी दिन सत्तावन, किसी दिन अट्ठावन, किसी दिन बासठ, किसी दिन पैंसठ, इस तरीके से जब आप रोज़ शाम को सोते समय आंखें बंद करके कैलकुलेट करेंगे तो आपको लगेगा कि आज चार लोग और मेरे से ऐसे मिले जिन्होंने अपना विश्वास मेरे पर जताया, जिन्होंने अपना वोट देने का डिसीजन मेरे लिए किया। तो बहुत सारी चीज़ें आपको इस चैनल पर कंटिन्यूस मिलती रहेंगी। बस आप एक भरोसा करके, एक उम्मीद करके चैनल सब्सक्राइब करिए। जो लोग चुनाव नहीं लड़ते हैं, किसी प्रधान प्रत्याशी के समर्थक हैं या उनके घर के सदस्य हैं, तो वे लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, तो वे लोग अपने चहेते उम्मीदवार को या अपने भावी प्रत्याशी को इस वीडियो का लिंक जरूर शेयर करें, ताकि सबको इसके बारे में जानकारी हो और सबको इस तरह के बारे में जो भी जानकारी मिलनी चाहिए मिले। सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है इस चैनल पे, जो भी बताऊंगा क्लियर कट बताऊंगा, आने वाले समय में जो अपडेट आएगा देता रहूँगा। और इसके अलावा भी मैं बता देता हूँ, कम से कम 20 प्रकार के ऐसे भी काम आपके ग्राम सभा में होते हैं। 20 प्रकार के काम हैं तो और भी, लेकिन 20 प्रकार के काम जो लोग प्रत्याशी हैं कभी प्रधान नहीं बने, उनको मैं बताना चाहता हूँ, आपको उंगली पे मैं गिनवा देना चाहता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। जैसे नरेगा में जॉब कार्ड बनता है, फिर जॉब करने वाले कितने लोग हैं ये कैसे जानेंगे, कितने लोगों के खाते में पैसे आ रहे हैं नरेगा से, ये कैसे आप जानेंगे? कितनी मजदूरी किसने किया, किसकी हाजिरी कितनी चढ़ी थी, कितना पैसा किस दिन खाते में आया, ये सब आप जानेंगे। इसके अलावा सीसी रोड बनता है, इंटरलॉकिंग रोड बनता है, ईंट वाली सड़क बनती है, खड़ंजा बनता है, कच्ची नाली का निर्माण, पक्की नाली का निर्माण, और सीमेंट कहाँ से खरीदा जाता है, बालू कहाँ से लाया जाता है, और पानी नल जल वाली योजना, प्राइमरी स्कूल में टाइल लगा कहाँ से आया, कितने का लगा, सफाई किट, डस्टबिन और रिबोर, रिबोर मरम्मत, हैंडपंप लगाना, हैंडपंप मरम्मत, जो भी गांव में कार्य होते हैं सभी प्रकार के कार्यों की जानकारी आपको मिलने वाली है। इसके अलावा प्रधानमंत्री आवास की सूची में किन किन लोगों को आवास मिल गया, नए लोग नए लिस्ट में किसका नाम है, विधवा पेंशन किसको किसको मिल रहा है, विकलांग पेंशन किसको किसको मिल रहा है, वृद्धा पेंशन किसको किसको मिल रहा है, सारी सूची, और किसान सम्मान निधि से कौन कौन वंचित है, किसको किसको मिला, तो सब तरह की जानकारी आपको मिलेगी। आप गांव से हैं, गांव की राजनीति करते हैं या राजनीति में इंटरेस्ट रखते हैं, तो आपके लिए ये चैनल सबसे अच्छा होगा। आपके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना सबसे अच्छा डिसीजन होगा। तो सब्सक्राइब करके रखिए, फिर अगली वीडियो में बहुत जल्द आएंगे। Thank you.